नमस्कार and welcome to Mitra Gyan. जैसा कि आपको पता है, हमने एक नई सीरीज स्टार्ट करी है जिसमें हम आपको पूरी m laxmikant खत्म करवाने वाले हैं। तो हमने इसका पहला चैप्टर स्टार्ट कर रखा है, उसका पार्ट वन आ चुका है। अगर आपने अभी तक उसको नहीं देखा है तो आई बटन पे आपको उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप उसको देख सकते हैं। हमने उस वीडियो के अंदर रेगुलेटिंग एक्ट 1773 जो आया था ना, उसको हमने करवा रखा है। उसके बाद आज हम आए हैं चैप्टर नंबर वन और पार्ट नंबर टू के साथ। इस वीडियो के अंदर हम दो एक्ट को कवर करेंगे। एक है एक्ट ऑफ सेटलमेंट 1781 और दूसरा है पिट्स इंडिया एक्ट 1784। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो देखिए, जो एक्ट ऑफ सेटलमेंट है जो कब आता है, 1781 में आता है। इसको लाया क्यों जाता है? क्योंकि जो रेगुलेटिंग एक्ट होता है उसके अंदर कई सारी त्रुटियां होती हैं, कई सारी कमियां होती हैं। उसको दूर करने के लिए हम एक्ट ऑफ सेटलमेंट लेके आते हैं। इसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है लेके आने का? मुख्य उद्देश्य यह होता है कि जो सुप्रीम कोर्ट हमने 1774 में बनाया था और जो गवर्नर जनरल की जो काउंसिल थी उनके अंदर जो कार्य क्षेत्र का स्पष्ट बंटवारा नहीं किया गया था, उसको सेटल करने के लिए हम इस एक्ट को लेके आते हैं। ठीक है, और इसी एक्ट को हम डिक्लेरेटरी एक्ट भी कहते हैं। उम्मीद है आपने ये सारी चीज़ें अच्छे से समझ ली होंगी। तो ठीक है, एक्ट ऑफ जो सेटलमेंट है जिसको हम कब लेके आते हैं, 1781 में लेके आते हैं। उसके मुख्य प्रावधान क्या है इसको हम जरा अच्छे से देख लेते हैं। मैंने जैसे कि आपको बताया कि जो रेगुलेटिंग एक्ट था उसके अंदर सुप्रीम कोर्ट बनाया गया था और गवर्नर जनरल की एक काउंसिल बनाई गई थी, लेकिन इनके पास जो पावरें थी उसका सही से बंटवारा नहीं, नहीं किया गया था। इन्हीं बंटवारे को अच्छे से करने के लिए हम एक्ट ऑफ सेटलमेंट लेके आते हैं। तो पहला जो मुख्य प्रावधान था वो तो ये था इसका। ठीक है, उसके बाद क्या होता है, <clears throat> जो हम रेगुलेटिंग एक्ट लेके आए थे 1773 में, ठीक है, तो कंपनी के जो कर्मचारी थे सुप्रीम कोर्ट के अधिकार क्षेत्र में आ गए थे। कब आ गए थे? 1773 में। लेकिन जब हम एक्ट ऑफ सेटलमेंट लेके आते हैं 1781, इसमें क्या होता है कि जो, जो कंपनी के जो अधिकारी थे वो सुप्रीम कोर्ट से एकदम मुक्त हो जाते हैं। ठीक है, इनके साथ ही साथ जो राजस्व कलेक्टर थे और जो कंपनी अदालतों के न्यायिक अधिकारी थे ना, वो भी सुप्रीम कोर्ट के अधिकार क्षेत्र से छूट जाते हैं, अलग हो जाते हैं। उसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट होता है उसका जो भौगोलिक क्षेत्राधिकार होता है ना, केवल कलकत्ता कर दिया जाता है। ठीक है, तो ये आपने देखा कि एक्ट ऑफ सेटलमेंट मुख्य रूप से जो सुप्रीम कोर्ट है और जो गवर्नर काउंसिल जो होती है उनके बीच में कार्यों का जो बंटवारा हमने करना था वो हम सही से नहीं कर पाए थे, इसीलिए अच्छे से करने के लिए हम एक्ट ऑफ सेटलमेंट लेकर आते हैं, हम एक सेटलमेंट करते हैं। इसके बाद जो अपीलीय क्षेत्र अधिकार होता है ना, वो भी कम कर दिया गया था सुप्रीम कोर्ट का। अब सुप्रीम कोर्ट के पास ये पावर नहीं थी कि वहां पर अपीलीय क्षेत्र अधिकार हो सके, ठीक है। अब ये पावर किसको दी गई? ये पावर दी गई कि जो कोई भी जो प्रांतीय अदालत होती है ना, अब वो कहाँ पे जाएंगी एक अपील अपील करने के लिए? वो जाएंगी परिषद के पास। परिषद में कौन बैठा है? गवर्नर जनरल बैठे हैं, उनके पास जाएंगे और ये अंतिम अदालत होगी, ठीक है। यानी आप उनके पास चले गए, उन्होंने कोई निर्णय दे दिया तो उसके बाद आप किसी के पास भी नहीं जा सकते हैं, ठीक है। तो ये कब लिखा गया था? ये किया गया था 1781 में, ठीक है। अब इसी इसी दौरान क्या होता है, इसी अधिनियम में क्या होता है कि ऐसे प्रोविजन किए जाते हैं कि जब मुस्लिम मामले होंगे ना, उनका जो हम निपटान करेंगे वो मुस्लिम कानून के द्वारा करेंगे, और जो हिंदू मामले होंगे उनका निपटान हम करेंगे हिंदू कानून के द्वारा, ठीक है। ये सब चीजें निर्धारित कर दी गई थी एक्ट ऑफ सेटलमेंट 1781 में। उम्मीद है आपने इसको बहुत ही अच्छे से समझ लिया होगा। अब हम चलते हैं अपने अगले एक्ट, पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी 1784। अब इसको क्यों लाया गया था, इसका क्या उद्देश्य था, ये आपके मन में आ रहा होगा। तो देखिए, जब 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट आया था, इसके अंदर कई सारी कमियां थी, ठीक है। जो सुप्रीम कोर्ट की और जो काउंसिल की दिक्कतें आ रही थी ना, विवाद आ रहे थे, उसको मैनेज करने के लिए हम एक्ट ऑफ सेटलमेंट लेके आ गए थे। लेकिन कई सारी और भी दिक्कतें थी। सुप्रीम कोर्ट को हटाने के अलावा हम 1773 के रेगुलेटरी एक्ट में कई सारी और भी कमियां थी, इसको दूर करने के लिए हम पिट्स इंडिया एक्ट को लेके आते हैं, ठीक है। अब इस एक्ट के अंदर क्या-क्या बातें होती हैं वो हम आपको धीरे-धीरे करके बताते रहेंगे। देखिए, इस एक्ट के द्वारा जो ब्रिटिश की ईस्ट इंडिया कंपनी थी ना, उसको पहली बार क्या कहा गया, पहली बार ब्रिटिश सरकार के नियंत्रण में लाया गया था। ये आपको ध्यान रखना है। 1784 का जो पिट्स इंडिया एक्ट था उसके अंदर हमने पहली बार ब्रिटिश सरकार के नियंत्रण में लेके आते हैं इस कंपनी को, ठीक है। और जो ये पिट्स इंडिया एक्ट नाम रखा गया है, ये क्यों रखा गया है? क्योंकि उस समय जो इंग्लैंड के पीएम थे यानी प्राइम मिनिस्टर थे, वो कौन थे? विलियम पिट द यंगर। तो ये जो पिट है ना, यहीं से हमने क्या लिया है, पिट्स इंडिया एक्ट। तो ये आपको बहुत ही अच्छे से ध्यान रखना है। अब हम डिस्कस कर लेते हैं कि पिट्स इंडिया एक्ट के प्रमुख प्रावधान क्या है। इसको हमने कई सारे भागों में बांट रखा है। ये पहला आपका भाग है। कौन सा पहला भाग है? कार्यों का वर्गीकरण। हमने पिट्स इंडिया एक्ट के अंदर कार्यों का वर्गीकरण कर रखा है। हमने इस एक्ट के द्वारा क्या किया कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी के जो कार्य थे ना, उसको हमने पहली बार राजनीतिक कार्यों को, सॉरी, राजनीतिक कार्यों में और वाणिज्यिक कार्यों में बांट दिया। तो ये आपको ध्यान रखना है, जो कंपनी के कार्य थे उसको हमने पहली बार राजनीतिक और वाणिज्यिक कार्यों में कब बांटा? पिट्स इंडिया एक्ट 1784 के अंदर बांटा। उसके बाद जब हमने बांट दिया तो इसको मैनेज करने के लिए भी कोई होना चाहिए। तो जो कंपनी के राजनीतिक कार्य थे ना, राजनीतिक कार्य को मैनेज करने के लिए एक नियंत्रक बोर्ड था, ठीक है, जो ब्रिटिश सरकार के अंतर्गत आता था या फिर नियंत्रण में आता था। और अगर हम वाणिज्यिक कार्यों की बात करें तो इसका नियंत्रण कौन करता था? वो करते थे निदेशक मंडल, ठीक है। कौन करते थे? निदेशक मंडल। जो नियंत्रण बोर्ड है, ठीक है, इसी को हम क्या बोलते हैं? बोर्ड ऑफ कंट्रोल। और जो निदेशक मंडल है, निदेशक मंडल, इसको हम क्या बोलते हैं? कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स। तो ये आपको ध्यान रखना होगा क्योंकि आगे आपको इसके बारे में अच्छे से डिस्कस करना होगा, ठीक है। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे नियंत्रक बोर्ड के बारे में। नियंत्रक बोर्ड हम जैसे कि हमने आपको बताया, ये ब्रिटिश सरकार के अंतर्गत आपको देखने को मिलेगा नियंत्रक बोर्ड, जिसको हम बोर्ड ऑफ कंट्रोल भी कहते हैं। अब इसके पास क्या-क्या पावर थी? देखिए, कंपनी के नागरिक, सैन्य और राजस्व मामले पर नियंत्रण करने का सारा अधिकार बोर्ड ऑफ कंट्रोल के पास था। इसके अंदर छह सदस्य थे। पहला सदस्य कौन था? वो था राजकोष चांसलर। दूसरा सदस्य कौन था? राज्य के एक सचिव और क्राउन द्वारा नियुक्त प्रिवी काउंसिल के चार सदस्य। तो चार ये हो गए, एक ये हो गए, एक ये हो गए, इन सबको ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएंगे? छह सदस्य हो जाएंगे बोर्ड ऑफ कंट्रोल के। अब इसका अध्यक्ष कौन होगा? अध्यक्ष होंगे राज्य के सचिव, ठीक है, राज्य के सचिव क्या होंगे? अध्यक्ष होंगे। अब बोर्ड को हमने जैसे कि आपको बताया, कंपनी के नागरिक, सैन्य और राजस्व से संबंधित सभी मामलों को नियंत्रण करने का पूरा अधिकार दिया गया था। इसीलिए सभी जितने भी कागजात थे ना कंपनी से संबंधित, उन सबके तक पहुंच थी किसकी? बोर्ड ऑफ कंट्रोल की। तो ये आपने समझ लिया कि बोर्ड ऑफ कंट्रोल या फिर नियंत्रक बोर्ड क्या था और क्या काम करता था, ठीक है। अब हम बात करते हैं जो वाणिज्यिक कार्य करता था और जो राजनीतिक कार्य करता था, उनके अंदर एक दोहरी प्रणाली थी जिसको हम बोलते हैं ड्यूल सिस्टम। ये ड्यूल सिस्टम क्या था? देखिए, कंपनी का प्रतिनिधित्व कर रहे थे कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स, ठीक है, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स जो आपको हमने अभी यहाँ पर बताया था, निदेशक मंडल, इसी को हम कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स कहते हैं, ठीक है। तो कंपनी का प्रतिनिधित्व कर रहे थे कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स, उसी प्रकार से क्राउन यानी ब्रिटेन का प्रतिनिधित्व कर रहे थे बोर्ड ऑफ कंट्रोल, ठीक है। इस प्रकार एक दोहरी दोहरी नियंत्रण प्रणाली स्थापित हो गई थी, ठीक है। अब इनके बीच में एक कड़ी के रूप में काम करने के लिए तीन निदेशकों वाली एक गुप्त समिति की स्थापना की गई थी या फिर बनाया गया था, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो आपने देख लिया कि दोहरी प्रणाली क्या होती है। अब भारत में क्या क्या चीजें हो रही थी उसके बारे में भी हम आपको अच्छे से बता देते हैं।
देखिए जो भारत है, भारत में गवर्नर जनरल की जो परिषद थी ना, जिसके सदस्य पहले चार थे, ये चार सदस्य कब बने थे? ये बने थे रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा, जो 1773 में आया था, उसके अंदर चार सदस्य बनाए गए थे। लेकिन जब बहुमत की बात आती थी ना, चार में बहुमत लेना बहुत ही मुश्किल हो रहा था, इसीलिए हमने इसको घटा के अब तीन कर दिया। कब करा? पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी के अंदर हमने इसको घटा के तीन कर दिया, यानी अब तीन सदस्य होंगे गवर्नर जनरल की काउंसिल में। अब इससे क्या फ़ायदा होगा? इससे यह होगा कि बहुमत हमें बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। अब जो ये तीन सदस्य होंगे, इसी तीन में से एक ऐसा व्यक्ति होगा जो राजा की सेना का कमांडर इन चीफ बनेगा, कमांडर इन चीफ बनेगा। तो ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद जो गवर्नर जनरल था उसको मत देने या वोट देने का अधिकार नहीं था, लेकिन पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी में गवर्नर जनरल को मत देने या फिर वोट देने का अधिकार दिया गया। उसके बाद हमने आपको बताया था कि मद्रास और बॉम्बे की जो प्रेसिडेंसी है वो गवर्नर जनरल के अधीन रखी गई थी और अभी भी ऐसा ही रखा गया है उसको सेम टू सेम। उसके बाद अगर हम बात करें कूटनीति की, युद्ध की, राजस्व से संबंधित मामलों की, तो सभी मामलों में बंगाल को अधिक अधिकार दिए गए हैं। ये तो आप अच्छे से समझ चुके हैं इस इन सारे को देखते हुए। अब बात आती है संपत्ति का खुलासा की। इस एक्ट में यानी सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट में संपत्ति का खुलासा करने की बात की गई है। ठीक है, चाहे से वो नागरिक हो, चाहे से सैन्य अधिकारी हो, ठीक है, उनको भारत और ब्रिटेन में अपनी जितनी भी संपत्ति है उन सबका विवरण को खुलासा करना अनिवार्य कर दिया। और जो भ्रष्ट अधिकारी होंगे ना, उनके लिए कड़ी सजा का प्रावधान भी किया गया है। अब हम बात करते हैं पिट्स इंडिया एक्ट की कुछ विशेषताओं की, कुछ फीचर्स की। इनकी क्या-क्या विशेषताएं थी जो आपने ऊपर पढ़ी है। सबसे पहली विशेषता है भारत में ब्रिटिश संपत्ति शब्द का पहली बार उपयोग किया गया। ठीक है, कंपनी के मामलों और प्रशासन को ब्रिटिश सरकार के सीधे नियंत्रण में लाया गया। और जैसा कि हमने आपको बताया, जो गवर्नर जनरल थे उसके परिषद के अंदर पहले चार सदस्य थे, अब घटा के तीन कर दिया गया। तो ये कुछ इसके मेन विशेषताएं हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि क्या पिट्स इंडिया एक्ट के कोई दोष थे, क्या कोई डिफेक्ट थे? बिल्कुल थे। सबसे पहली बात, जो निदेशक बोर्ड था और जो निदेशक मंडल था उनके बीच में काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी थी जिनका अच्छे से समाधान नहीं किया गया था, एक सीमा नहीं बनाई गई थी। ठीक है, और जो नियंत्रक बोर्ड था ना, उसके अंदर भाई भतीजावाद का आरोप भी लगाया जा रहा था।
तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। आज आपने आ, सेटलमेंट वाला एक्ट पढ़ लिया 1781 वाला, और पिट्स इंडिया एक्ट 1784 वाला पढ़ लिया, ठीक है, हमारी इस दूसरी वीडियो में। इससे पहले हमने 1773 का एक्ट भी करा रखा है। और आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो Please Subscribe करें, कमेंट करें। Thank you, thank you very much for discussion.